वहां के बाद जब ये ऐसे केस आने लगते हैं, ये वाले केस आने लगते हैं, तब फिर उसका क्या अहमियत रह जाती है और हम बच्चों से कैसे कहें कि ये हमारे लिए बहुत डिफिकल्ट हो जा रहा है वापस से कलम उठाना, वापस से पढ़ाना। हमें तैयारी ये चेहरे याद रख के करनी है, हमें इनकी मेमोरी को ऑनर करना है। ऑफिस था अपना, सब कुछ था, क्यों इतनी लड़ाई करें सिस्टम से, चल रही थी जिंदगी, पर नहीं। नमस्कार दोस्तों, इस दौरान आपने ias pooja khedkar के अराउंड काफ़ी कुछ कंट्रोवर्सी आप देख रहे होंगे न्यूज़ मीडिया में, सोशल मीडिया में, एक्स डॉट कॉम पे, आपने हर जगह इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे खूब पढ़ा सुना होगा। काफ़ी कुछ, अ, इसके अराउंड और भी चीज़ें हैं जो वाई टी पे, इंस्टा पे जो आजकल फ्लोट हो रही हैं, और ये सब हो कहाँ रही हैं? ये सब upsc के एग्जाम कॉन्टेक्स्ट में हो रही है, ठीक है। जब पूरा नीट की कंट्रोवर्सी हुई, सब कुछ हुआ, उस समय हम दो ही बात सुन रहे थे। हम एक चीज़ सुन रहे थे कि एनटीए में ये ये खामियां निकल के आ रही हैं इनके प्रोसेस में, और एक चीज़ और कि upsc या आईआईटी ये एक ऐसे संस्थान हैं जो कम से कम ये गलती बर्दाश्त नहीं करते हैं, जो कम से कम मेरिटोरियस रहते हैं, जो अपने, जो अपने सिद्धांत के पक्के होते हैं। 1998 में एक बार आईआईटी का पेपर लीक हुआ था, ये तो इंफॉर्मेशन पब्लिक है। जब उस साल प-, जब उस साल पेपर लीक हो गया था, आईआईटी को जब खबर मिल गई, उन्होंने कंफर्म कर लिया, उन्होंने उसी शाम को ये डिक्लेयर कर दिया कि हम एग्जाम दोबारा लेंगे, हम अपनी साख बचा के रखेंगे, हम अपनी, हमारे यहाँ जो, जो बच्चे आते हैं हम वो मेरिट से ही लेंगे, किसी और तरीके से नहीं लेंगे, ठीक है। आईआईटीज ने ये स्पष्ट कर दिया था कि हम अगले, अगले दिन अखबार में उस दिन ऐड आ गया था, ना सोशल मीडिया, ना टीवी, ना, ना इतना कुछ इंटरनेट, ना कुछ। उस समय तो उन्होंने कहा कि भाई एग्जाम होगा दोबारा, ठीक है। upsc के लिए भी जब हम भी तैयारी करते थे, आप भी तैयारी कर रहे हो, एक भरोसा लेके हम हमेशा चलते हैं कि इस जगह पे यहाँ पे धांधली होना rare of the rare chance है। हम ये नहीं कहते इम्पॉसिबल है इंडिया में कुछ भी होना, इंडिया में कुछ भी हो सकता है, पर ये चीज़ यहाँ upsc में चलती नहीं है। जो चीज़ हम अक्सर पीसीएस के एग्जाम्स में देखते हैं, जो हम अक्सर, अ, एसएससी में या कहीं और किसी रेलवे में, किसी कहीं और एग्जाम में आप उठा के देख लो, जहाँ पे जो आपको जो सारे, अ, डिफिकल्टीज दिखती है वो कम से कम यहाँ नहीं दिखती है। कि ये एक ऐसी जगह है जहाँ पे इस चीज़ की गुंजाइश नहीं है कि यहाँ कोई आदमी अपना कोई लूप होल निकाल ले। पर फिर इस बार न्यूज़ आती है, इस बार हम देखते हैं पूरा का पूरा एक, एक पूरा का पूरा न्यूज़ का आर्टिकल्स का एक, आ, एक सैलाब आने लगता है कि हमने आरटीआई डाली हुई है, हमें जानना है ओबीसी सर्टिफिकेट की वैलिडिटी क्या है, हमें जानना है कौन से ग्राउंड पे मेडिकल डिसेबिलिटी क्लेम की करी गई है, और हमें ये जानना है कि साहब आगे इसमें एक्शन क्या होगा, चलो जो होगा तब होगा। सब पता कैसे चलता है कि साहब एक कंडक्ट बाहर आता है इनका कि ऑडी कार के ऊपर ब्लू सायरन और जो भी इनकी जो वेल्थ निकल के आती है 45 सीआर, सब कुछ ठीक है, चलो ठीक है। अब इनके साथ ही जब इनकी कंट्रोवर्सी बाहर आई और इनको फिर पुणे से वाशिम ट्रांसफर कर दिया गया, तो ये अपने आप में एक मजाक है, एक भद्दा मजाक है कि एक ऐसे ऑफिसर के ऊपर जिस पे गाज गिरी हुई है, जो कि, जो कि समय पूरी तरह रडार में है, तो उनको सस्पेंड कर देते या उनको बिठा देते कि जब आगे जब जांच पूरा हो जाएगी कमेटी का, आप ये आ जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा, तब फाइंडिंग के बाद हम बाद में देख लेंगे जो भी होगा। पर चलो ठीक है, अभी इनको वाशिम भेज दिया, जैसा भी होगा आगे।
कमिंग टू कि इस समय और आप क्या-क्या देख रहे थे news में इस दौरान, मेरे पास कम से कम नहीं तो 25 प्लस ऐसे मैसेज आए हैं ऐसे, अ, बच्चों के जो कह रहे हैं कि सर हमारे कॉलोनी में या हमारे शहर में या हमारे स्कूल में या कॉलेज में हमारा एक दोस्त का, अ, कोई, कोई था, रिश्तेदार था, जो भी था, जो कि, जो कि आईपीएस थे उनके पापा, जो कि आईएफएस थे उनके पापा, जो भी हैं, और अब वो किसी आंध्र प्रदेश में कहीं पीसीएस हैं, वो कहीं यूपी में कहीं पीसीएस हैं, कोई अधिकारी हैं ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट लेके। आप देखो ये विजय वरदान जी, तो अब 2018 में ये यूपीएससी में चयनित होते हैं, फिर 2020 में चयन होने के बाद सर्विस के दौरान ये अब या फिर दोबारा एग्जाम लिखते हैं, और फिर इन्होंने ईडब्ल्यूएस कोटा, ईडब्ल्यूएस कोटा का इस्तेमाल किया है। सरकारी नौकरी में आने के बाद ईडब्ल्यूएस कोटा का यूज हुआ है। अनु बेनीवाल मैम, इनके फादर खुद आईपीएस हैं और इन्होंने क्लेम किया ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट। अब इसके बाद हाँ, प्रियांशु खाटी जी, कई ऐसे लोग अब खाली ईडब्ल्यूएस ही नहीं, जो भी, जो लोग डिसेबिलिटी का, आ, आ, कोटा को यूज करते हैं, बाद में उनको प्रूव करना पड़ता है कि हमारे पास कोटा है और हमारा कोटा वैलिड है। तो अब वो डिसेबिलिटी के अराउंड फिर उनके ऊपर भी फिर एक आंख उठती है कि साहब ये कैसे हो रहा है कि नितिका मैम है, इन्होंने अपना विजुअली इंपेयर्ड का, का क्लेम किया था और फिर बाद में इनकी वीडियो आ रही है उनके ऊपर फिर, तो फिर ट्विटर पे फिर क्लेम हो रहे हैं कि साहब ये कैसे हुआ, ये कैसे हुआ। इधर केरला के एक आईएएस ऑफिसर है आसिफ यूसुफ जी, तो उनके ऊपर इनकम सर्टिफिकेट फोर्ज करने का आरोप है, उसकी जांच चल रही है, सेंटर और केरला उसको देख रहे हैं। तो ये सब एक तरीके से आप देख रहे हो कि एक यूपीएससी जैसे प्रतिष्ठित, सबसे देश की सबसे प्रतिष्ठित नौकरी में जहां का हम अपना एक सपना रखते हैं कि हमें यहाँ जाना है, वहां के बाद जब ये ऐसे केस आने लगते हैं, ये वाले केस आने लगते हैं, तब फिर उसका क्या अहमियत रह जाती है और हम बच्चों से कैसे कहें कि अभी आप पढ़ाई करते हो, सब कुछ फेयर है, सब कुछ ओके है, सब कुछ ठीक है। ये हमारे लिए बहुत डिफिकल्ट हो जा रहा है वापस से कलम उठाना, वापस से पढ़ाना। इस समय अब मैं कैसे आपको यहाँ पे सेकंड एआरसी पढ़ाऊं, मैं कैसे अभी मेंस के बच्चों को बोलूं कि नहीं नहीं तुम गवर्नेंस पढ़ाई करो, क्योंकि गवर्नेंस में तो ऐसे भी लोग हैं जिनके ऊपर ऐसे ऐसे एलिगेशन हैं। कायदे से अगर ये लाल बहादुर शास्त्री जी का या सरदार पटेल जी का अगर एडमिनिस्ट्रेशन होता तो ये सारे के सारे ऑफिसर्स अपने आप ही अपने आप सस्पेंशन दे देते साहब हमें सस्पेंड कर दो, हम, हम अभी नहीं रहेंगे। क्योंकि ये ऐसा होता है कि जब आपके ऊपर अगर थोड़ा भी अगर आपके ऊपर कोई लांछन या दाग लगने लगता है तो आप कहते हो मैं पूरा पहले साफ होके आऊंगा तब मैं सर्विस में आऊंगा। अब चलो खैर, हम ऐसे लोग, ऐसे भी लोग हम, हमने देखे हैं कि ये रिंकू सर हैं, इनका आपने कभी नाम भी नहीं सुना होगा, and he such a gentleman, he such a, he such a pure heart. इन्होंने ये जब पीसीएस थे, इनके बाद इनकी जरा आप कहानी सुनिए। जब पीसीएस थे इन्होंने अपना एक स्कैम उजागर किया था डिपार्टमेंट में, इन्होंने माफियाज ढूंढे, सब कुछ किया, और उसके बाद इनके ऊपर 7 बार गोली चली है।
ये हॉस्पिटल में थे, चार महीने तक अस्पताल में रहे, इनकी मेडिकल लीव तक अप्रूव नहीं हुई थी, पेंडिंग पड़ी रही थी। उसके बाद ये शख्स UPSC की तैयारी करते हैं। इन्होंने फिर ये सोचा कि हो सकता है पीसीएस नहीं, मैं ias बन के मैं हो सकता है मैं अच्छा काम कर सकता हूं। जब ये UPSC का इंटरव्यू देने गए थे, इनको सबसे कम lowest score, one of the lowest नहीं, लोएस्ट स्कोर इनको फेस करना पड़ा था। 105 नंबर आए थे इनके इंटरव्यू में। और आप देखो एआईआर वन का अगर स्कोर है 173, इधर 173, 2018 में, 2021 में, ठीक है, सृष्टि मैम का आया। जो pooja khedkar जी हैं उनका स्कोर 184, क्या ये नहीं चौंका रहा? क्या इस पे लोगों की आंखें नहीं खुल रही हैं? आप अभी इस समय एक दूसरा संस्थान है जो, जो UPSC की तैयारी कराता है, उनका एक मॉक इंटरव्यू का आप आजकल, अ, वीडियो देख सकते हो, वो शायद यूट्यूब पे होगा अभी या नहीं है, जो भी है। तो उस मॉक इंटरव्यू में pooja khedkar जी से सवाल पूछा गया था रेपो रेट के ऊपर। रेपो रेट, अभी अगर मैं आपसे सवाल पूछूं आप बता दोगे, आप पढ़े हो, इकोनॉमी बेसिक है यार, ये तो बैंकिंग, ये तो सबको पता है। अब वो ये नहीं बता पा रही थी मॉक इंटरव्यू में, एंड समहाउ UPSC के इंटरव्यू में उनका स्कोर एक सौ चौरासी चला जाता है। एआईआर वन से ज्यादा उनका स्कोर आया है pooja khedkar जी का। और जो पर्सन जिसने सब कुछ अपना त्याग दिया, बलिदान दिया, अपना एक आंख कुर्बान कर दी, आईसाइट चली गई, उनका स्कोर आ रहा है 105। हाउ, मतलब कैसे हम कहें कि सब कुछ फेयर है, सब कुछ ओके है? और हम कैसे कहें अपने आगे आने वाले बच्चों से, मैं अलग सर से ये बात कर रहा था, सुमित सर से मैंने ये बात करी कि क्या ये कि सर हम कि सर हम बच्चों को हम कैसे अभी इस समय एनकरेज करें या मोटिवेट करें कि, अ, नहीं, have faith in the system, सब कुछ ठीक है। जब हम ऐसे केसेस देखते हैं, ये केसेस देखते हैं, तो ये तो म-, अभी इनका तो मैंने अभी आगे आपको पूरी कहानी बताई नहीं है, इनका तो अभी मैं कहानी बताता हूं आपको। तो रिंकू राही जी, रिंकू राही जी जब पीसीएस थे उस समय, अ, जो सरकार थी मायावती जी की सरकार थी। अब उस समय ये पूरे, पूरे मामले के बाद इनको साइकियाट्रिक वार्ड भेज दिया गया था, समाजवादी पार्टी की सरकार में भेजा गया था कि नहीं नहीं हो सकता है आप शायद ठीक नहीं है, जो भी है। वो शख्स जो सब कुछ कर रहा है और पता नहीं अखबार भी कैसे इसको लिख रहा है, man shot seven times, he is not a man, he is a gentleman. ये ऐसे शख्स चाहिए होते हैं सर्विस में, ऐसे लोग चाहिए होते हैं, ये चाहिए होते हैं। ये आपको याद होंगे ias Ravi Kumar, ias D के रवि कुमार जी, इनके बारे में आपने सुना, कर्नाटका के ये ऑफिसर थे, इनको, इनको गोली लगती है। आपको अभी याद होंगे, ये आज की news है, कठुआ में, जम्मू कश्मीर में हमारे प्रोबेशनरी, अभी तो परमानेंट भी नहीं हुए थे, अभी तो प्रोबेशन पे थे, ये एसआई थे, आज आतंकवादियों ने इनको गोली मारी है। इन लोगों ने अपना सर्वस्व बलिदान दिया है, इन लोगों ने अपना सब कुछ अपना कुर्बान किया है ताकि देश की हिफाजत बनी रहे आंतरिक और विदेशी ताकतों से। और उसके बाद सिस्टम इनको ऐसे पनिश करता है कि आप UPSC का आप सोचो पैनल का, उस वो पैनल कॉम्पिटेंसी सोचो कि उस पैनल ने जिसने pooja khedkar को एक सौ चौरासी नंबर दिए और इस शख्स को जिसने अपना इतना ज्यादा सब कुछ कुर्बान किया, सिस्टम से फाइट किया, उस सिस्टम ने उसको एक सौ पांच नंबर दिए।
और वाई इट इज इंपॉर्टेंट मैं आपको बताऊं इसलिए, ये एक सौ चौरासी pooja khedkar ji, A I R one one seventy three, मेरे वन सिक्सटी आए थे। Somehow this score is better somehow, और इनका स्कोर एक सौ पांच इज खराब, वो काम का नहीं है। हम उस बच्चे से आज पूछ सकते हैं जो दो हज़ार अठारह, दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस में तैयारी किया हो, दो हज़ार इक्कीस में तैयारी किया हो, कि आप दो चार नंबर से रह रहे होंगे, पंद्रह सोलह नंबर से रह रहे होंगे, आज कैसा फील कर रहे हो? वो एस्पिरेंट आज बोल भी नहीं पाएगा कुछ, वो एस्पिरेंट आज कुछ कह भी नहीं सकता है कि मैं क्या फील कर रहा हूं, मैं क्या कहूं। हम जब तैयारी कर रहे थे हम भी सोच रहे थे कि हो सकता है हमसे बेटर इस साल कैंडिडेट थे, जिस साल हमसे बेटर नहीं होगा उस दिन हमारा नंबर आ जाएगा। तैयारी हो सकता है हमें कोई गलती हो, हम ही शायद अच्छे से नहीं, अ, पूरे पार पा, अ, ये अपना कर पा रहे हैं। बट व्हेन वी सी ऐसे फोटोज, व्हेन वी सी ये वाले सारे आजकल जो न्यूज आ रही है कि ऑडी सीज हो गई है इनकी जिसपे ये अपना ट्रैवल करती थी, सब कुछ हो रहा था। अभी मेरी आज एक दोस्त से बात हो रही थी, वो ऊपर है, तो वो बता रहे थे कि देखो इस समय चल तो बहुत कुछ रहा है, इस समय चल ये रहा है कि, अ, upsc हो, डीओपीटी हो, लबासना हो, सब में आपस में खींचतान चल रही है कि ये गलती किसकी है, कि ये कैसे हुआ। जित-, <coughs> जितने सारे जो लोग सरकार में हैं जिन्होंने हेल्प करी थी pooja khedkar वाले पूरे मैटर में, वो लोग अब फाइलें छुपा रहे हैं, दबा रहे हैं। मेडिकल वाले जो कॉलेज ने जहां पे इन्होंने एमबीबीएस पढ़ाई करी है, उन्होंने तो बता दिया कि साहब हमारे पास तो आया था ओबीसी एनसीएल का, हमारे पास सर्टिफिकेट भी था, सब कुछ हो गया। तो अब जांच चल रही है, जब तक ये फाइंडिंग आएगी, जब तक ये सब अब कमेटी बताएगी। अब कमेटी भी अपना ही डीओपीटी ने जिसने ये अपॉइंटमेंट दिया है, वही डीओपीटी ने उस छानबीन के लिए अपना ही एडिशनल सेक्रेटरी को बनाया है, उस, उस कमेटी का मेंबर, वन मेंबर कमेटी है वो। तो अब चलो ठीक है, ये भी ठीक है, फिर बच्चे इसको भी एक्सेप्ट करेंगे करेंगे, क्या करें, हम एस्पिरेंट्स हैं, जब तक हमारा सिस्टम में सिलेक्शन नहीं हो जाता तब तक हम भी ऐसी बस मान के चलेंगे कि सब ठीक ही होगा, और जब फाइंडिंग पब्लिक होगी तो उसको देखा जाएगा। अब विद दिस मुझे बस क्या ही मैं बोलूं और आपसे बस मुझे यही कहना है कि आपको बस भरोसा रखना है, आपको जैसा भी हो इस मसले के अराउंड और भी जो आएंगे सब डेवलपमेंट्स होंगे, हम उसको फिर टेकअप तो करेंगे ही करेंगे। यू हैव फेथ, आप ये मान के चलना कि सब कुछ ठीक ही होगा। जब तक धरती रुकती नहीं है तब तक हम मान के चलेंगे कि धरती रुकेगी नहीं। तो upsc पे क्वेश्चन है, डीओपीटी पे क्वेश्चन है, लबासना पे भी क्वेश्चन है, सबको अपने आप को क्लियर दिखाना चाहिए। कुल मिला के तो बात ये है। और इस समय एस्पिरेंट्स को चाहिए कि जो लोग जिनको लग रहा है कि उनका अटेम्प्ट्स ओवर हो गए हैं, जिनके पास समय है, वो आरटीआई डालें। जिनको लगता है कि ये इंपॉर्टेंट है जानना, और लोग डाल भी रहे हैं आरटीआई। आप देखो ना कितने लोगों ने यहाँ पे आरटीआई डाली भी हुई है। हम, हम कल ही ये बात कर रहे थे कि ठीक है जितना भी इस समय चल रहा है तो इस कमेटी की फाइंडिंग कब तक आ जाएंगी, ये जो, ये जो सारा ट्रांसफर हो रहा है, ये जितना जो, अ, मेडिकल सर्टिफिकेट हुआ या जो और भी जो मेडिकल चेकअप हुआ, सब कुछ एम्स से लेके UPSC से लेके डीओपीटी से लेके महाराष्ट्र जो जीएडी है, सब, सब, अ, सारे डिपार्टमेंट्स को, सारे, अ, ये जितने सारे हमारे सरकार के जो सारे अंग हैं उनको इस समय क्लीन आके बताना चाहिए कि ये हुआ था, ऐसा हुआ था, या हमसे मिस हो गया या गलती हो गई। और एक बार आके एस्पिरेंट्स को खासकर, एक बार आके हमारी जनता को खासकर हम इन पब्लिक ऑफिसर्स के बारे में क्लियर सुने, बताएँ, और हम खुद ऑफिसर्स के मुंह से ही सुने ये बात कि आप ias लॉबी हैं, आप सबसे स्ट्रांग लॉबी हैं इस देश की, आपसे ज़्यादा ताकतवर कोई लॉबी नहीं है। तो आप आके क्लीन ये बात करें कि देखो साहब, अगर ये मिस होता है, ये एक्सेप्टेबल नहीं है, हम इसकी मिसाल बना सकते हैं, हम ऐसा होने नहीं देंगे दोबारा कभी, और जो भी होगा UPSC में बदलाव होगा, जो भी फेरबदल लानी होगी, रिफॉर्म लाना होगा, हम उसकी बात शुरू कर सकते हैं, हम उसकी बात सुनना शुरू कर सकते हैं। कितनी बड़ी बात है UPSC अपने इंटरव्यूज, अ, रिकॉर्डेड फॉर्म में करे और वो पब्लिक कर दे वो वीडियो। ये कितना बड़ा काम है। एक, एक, एक अगर, एक अगर, अगर कैंडिडेट ने अगर जो भी स्कोर किया है तो वो, वो कैंडिडेट सेटिस्फाई हो जाएगा साहब ठीक है, मुझे लग रहा था मेरा इंटरव्यू बहुत अच्छा हुआ है और मेरा स्कोर आया 160। या किसी कैंडिडेट का हो सकता है जो रिंकू राही सर, वो 105 स्कोर पे वो क्या सोच रहे होंगे कि क्या मैं, क्या मैं इस लायक नहीं हूँ एक पीसीएस ऑफिसर होने के नाते मेरा इंटरव्यू का स्कोर मेरा 105 जाएगा UPSC में, जब वो रिटर्न क्लियर कर चुके हैं। तो ये एक डिफिकल्ट क्वेश्चन है जो UPSC को ही आंसर करना पड़ेगा। कुल मिला के तो बात ये है। अब उसके बाद चल रहा है आगे, एक दूसरे पे ब्लेम गेम चलेगा, जो भी होगा आगे जैसा भी होगा तब देखेंगे। अगर आपको तैयारी करनी है, मैं अगेन आपसे फिर से बोलूंगा कि ये वाले पिक्चर्स को ध्यान में रख के तैयारी मत करना। ये वाले पिक्चर्स आपके लिए नहीं है, हमारे लिए नहीं है, ये वो रॉट है जो क्लीन होना चाहिए सिस्टम से। अब इसके बाद हमें क्या याद करके तैयारी रखनी है, हमें क्या करके हमें तैयारी करनी है, हमें तैयारी ये चेहरे याद रख के करनी है, हमें इनकी मेमोरी को ऑनर करना है, हमें इन्होंने जो बलिदान दिया है, इन्होंने जो त्याग दिया है इस देश के लिए, अब इन, इनके लिए भी क्या था, ये भी अपना बैठ सकते थे, अपना ऑफिसर है, अब ये अपने ऑफिसर हैं, ऑफिस था अपना, सब कुछ था, क्यों इतनी लड़ाई करें सिस्टम से, चल रही थी जिंदगी। पर नहीं, इनके पास एक जुनून था, इनके पास एक देश सेवा का जज्बा था जिंदा, और जिसकी इन्होंने कीमत चुकाई इस सिस्टम से फाइट करने की वजह से। अगर ये जज्बा है, अगर ये अंदर आपके अभी भी आग है, तो, तो keep on continue studying for this exam. Otherwise my advice to you, my sincere advice to you is, my students, you can look for something alternative, something better than whatever you are doing right now. तो अगर आपको लग रहा है कि मैं वो वाले फेज में रहूंगा, मैं ये वाली फोटोज में आ जाऊं, मैं ये वाला काम कर लूं, मत आना। मुझे आपसे ऐसी उम्मीद नहीं है, मुझे ये सब आपसे नहीं चाहिए। अगर आप ये कर रहे हो तो फिर क्या ही मतलब है, फिर क्यों कर रहे हो सर्विस की तैयारी, फिर आप पब्लिक सर्विस थोड़ी करना आ रहे हो, फिर तो आप बस वही करने आ रहे हो जो एक आम, एक आम आदमी सोचता है सर, कि भाई सरकारी नौकरी में क्या होगा क्या नहीं होगा। अगर ये करना है तो फिर रहने दो, फिर ये सर्विस छोड़ो। हाँ, सिंसियर हो, देश के लिए सच में कुछ करना है, अपने देश को अपनी <clears throat> मदर इंडिया कहते हो, मन से कहते हो, मानते हो, तो we will cherish these memories of these officers and we will continue studying and we will continue pursuing our, uh, our hard work. So keep studying, stay safe, good luck, Jai Hind.